आज हम बनाएँगे बेसन की भरमा मिर्ची, बहुत ही टेस्टी और कुछ ही मिनटों में ये बनके तैयार हो जाती हैं और बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी लगती हैं। तो इनको बच्चे, बड़े कोई भी खा सकता है। ये बहुत ही कम तीखी होती हैं और बहुत ही ज़्यादा ये स्वादिष्ट होती हैं। तो नमस्ते फ्रेंड्स, Narmada tasty food में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और अगर आपको बेसन की मिर्ची की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए अब हम बेसन की मिर्ची बनाना शुरू करते हैं। तो इनको बनाने के लिए हम ले लेंगे मिर्ची। तो ये मैंने मोटी वाली मिर्ची ली है और 250 ग्राम मैंने मिर्ची ली है। और इनको हम पहले से ही धो लेंगे और सुखा लेंगे। इसके बाद हम ले लेंगे बेसन। तो मैंने ये एक कटोरी बेसन ले लिया है और मीडियम साइज़ की जो चम्मच होती है इससे मैंने चार चम्मच बेसन ले लिया है। और जो घर में नॉर्मल खाने वाली चम्मच होती है इससे मैंने आठ से दस चम्मच बेसन ले लिया है। और बेसन को हम पहले से ही छान लेंगे। इसके बाद हम ले लेंगे कढ़ाई और कढ़ाई में डालेंगे ऑयल। तो मैंने इसमें दो से तीन चम्मच ऑयल गरम किया है। तो ये देखिए दो से तीन चम्मच हम ऑयल डाल देंगे, गरम हो जाएगा। उसके बाद हम आधा चम्मच डालेंगे, आधा चम्मच हम सौंफ डालेंगे, थोड़ी सी हींग डालेंगे। इसके बाद हम बेसन ऐड कर देंगे और बेसन को हमें अच्छे से भूनना है, ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है। और गैस का फ्लेम हम लो टू मीडियम करते हुए बेसन को अच्छे से भून लेंगे। तो ये देखिए थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो चुका है, लेकिन हमें इसे और भी अच्छे से भूनना है। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से हमारा बेसन भुन चुका है। कुछ इसी तरीके का कलर हमें चाहिए। और जब बेसन थोड़ा सा भुन जाएगा तो उसमें एक अच्छी सी खुशबू आने लगेगी। तो इसी स्टेज पर हमें रुक जाना है। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक नींबू का रस। इससे मिर्ची का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है, तो नींबू का रस आप ज़रूर डालिएगा। इसके बाद एक चम्मच या स्वाद अनुसार इसमें हम नमक डाल देंगे और थोड़ा सा हम इसमें ऐड करेंगे काला नमक और सभी को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तो नमक को हमें बेसन में अच्छे से मिक्स कर देना है। इसके बाद हम इसमें आधा चम्मच से भी कम लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और अगर आपको थोड़ा सा तीखा ज़्यादा पसंद है तो थोड़ा सा मिर्च पाउडर आप बढ़ा सकते हो। आधा चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर डालेंगे और इसको हम मिक्स करेंगे। ठंडा होने के लिए रख देंगे। और मैंने इसमें गरम मसाला ऐड नहीं किया है। अगर आपको पसंद हो तो आधा चम्मच या एक चम्मच आप इसमें गरम मसाला भी ऐड कर सकते हो। तो इसको हम थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो ये देखिए ठंडा हो चुका है। इसके बाद हम मिर्ची ले लेंगे। तो बीच में से मिर्ची को हम कट कर लेंगे। तो अगर आप चाहो तो इसके बीज निकाल सकते हो, लेकिन मैंने इनके बीज नहीं निकाले हैं क्योंकि ये बहुत ही कम तीखी होती हैं। और इसी तरीके से हम सभी में कट लगा लेंगे। तो ये देखिए सभी में मैंने कट लगा लिए हैं और हमने जो स्टफिंग तैयार की थी उसको हम सभी मिर्चियों में फिल कर देंगे। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से हमें सभी मिर्चियों में इसको भर देना है और हम इसको अच्छे से भरेंगे। तो देखिए सभी में हम इसी तरीके से फिल कर देंगे। तो दूसरी वाली में मैं आपको दिखा देती हूँ। तो इसी तरीके से हम सभी मिर्चियों को भर लेंगे। तो ये देखिए सभी मिर्चियाँ मैंने अच्छे से भर ली हैं और इसके बाद हम कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में हम डालेंगे दो चम्मच ऑयल। तो जो मीडियम साइज़ की चम्मच होती है जिससे हमने बेसन लिया था उसी को भर के हम
ऑयल डाल देंगे। थोड़ा सा हम इसमें जीरा डालेंगे और थोड़ी सी इसमें हम सौंफ डालेंगे। इसके बाद हम सभी मिर्चियों को फ्राई कर लेंगे। तो एक एक करके हम सभी मिर्चियों को इसमें रख देंगे। कढ़ाई में जितना स्पेस होगा उसी तरीके से हम मिर्चियों को फ्राई करेंगे। अगर मिर्ची बच जाएंगी तो उनको हम बाद में एक बार फिर से फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए सभी मिर्चियाँ मैंने रख दी हैं और इसको हम थोड़ी देर के लिए ढक देंगे ताकि ये अच्छे से एक साइड से सॉफ्ट हो जाए। तो ये देखिए मैंने ये इसको ढक दिया है। थोड़ी देर बाद हम इसको चेक करेंगे। मिर्चियों को हमें बार बार उलटना है ताकि इनका कलर सभी जगह से एक समान आए। तो ये देखिए ये एक साइड से अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी हैं। अब हम इनको उलट देंगे। तो मैंने सारी मिर्चियाँ उलट दी हैं और दूसरी साइड से भी हम इनको अच्छे से सॉफ्ट कर लेंगे और सभी मिर्चियाँ हमारी फ्राई हो चुकी हैं। तो एक एक करके हम सभी को निकाल लेंगे और इसके बाद हम कढ़ाई में फिर से एक चम्मच ऑयल गरम करेंगे। इसके बाद जो बची हुई मिर्चियाँ हैं उनको भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। एक साथ डालने से क्या होता है कि हमें मिर्चियों को बार बार उलटना होता है और उलटते टाइम उनकी जो स्टफिंग होती है वो निकल जाती है। इसीलिए कढ़ाई में एक बार में जितनी मिर्ची आ सके उतनी ही हम फ्राई करेंगे। और इसके बाद देखिए सभी मिर्चियों को हम एक साथ लेते हुए सभी में हम आधा नींबू का रस डालेंगे। लास्ट में जब हम मिर्चियों में नींबू का रस डालते हैं तो उससे मिर्चियों में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो ये देखिए सभी मिर्चियाँ हमारी अच्छे से तैयार हो चुकी हैं। बेसन की भरमा मिर्ची बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। तो फ्रेंड्स आप भी एक बार इसी तरीके से ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत ही स्वादिष्ट बनती हैं और इनको बच्चे बड़े कोई भी खा सकते हैं। और ऐसी ही अच्छी अच्छी रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।